मैं दौसा बोल रहा हूँ। मेरी यहाँ की देवगिरी की पहाड़ी के कारण मेरा नाम दौसा रखा गया। अगर मैं अपने क्षेत्रफल की बात करूँ, मैं तीन हज़ार चार सौ बत्तीस वर्ग किलोमीटर की परिधि में फैला हूँ। मेरे यहाँ की चाँद बावड़ी की बनावट देखकर देश विदेश के लोग हक्के बक्के रह जाते हैं। मेरे ही शहर में स्थित है भगवान राम के अनन्य भक्त हनुमान जी का मंदिर, जिसे मेहंदीपुर बालाजी के नाम से जानते हैं। इनके दरबार में भूत प्रेत से पीड़ित लोगों को छुटकारा मिलता है। मैं यदि अपने इतिहास की बात करूँ तो मैं कभी राजपूतों की पहली राजधानी हुआ करता था। मेरा ज़िला ढूंढाड़ क्षेत्र में आता है और मैं जयपुर संभाग में स्थित हूँ। मेरे क्षेत्र पर सबसे पहले चौहानों, फिर बड़ गुजरों ने शासन किया। मेरी देवगिरी की पहाड़ी पर दौसा का किला स्थित है। ग्यारह सौ सैंतीस में दूल्हे राय ने कच्छा वंश की स्थापना की थी और दौसा को पहली राजधानी बनाया था। मैं दौसा पहले जयपुर का हिस्सा था, बाद में 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे को जयपुर से अलग हुआ। अट्ठारह सौ चौहत्तर में राजस्थान की पहली ट्रेन मेरे ही शहर बांदीकुई में चली थी। वो ट्रेन बांदीकुई से लेकर आगरा के मध्य चली थी। मैं आपको बता दूँ, मैं राजस्थान के नेशनल हाईवे ग्यारह पर स्थित हूँ। मैं मेरे लोक नृत्य हिला ख्याल दंगल के कारण पूरे विश्व भर में प्रसिद्ध हूँ। यह नृत्य ढोल व नगाड़ों के साथ पुरुषों द्वारा किया जाता है। मेरे क्षेत्र में से होकर बाणगंगा नदी प्रवाहित होती है, जो जयपुर की बैराट की पहाड़ियों से होकर दौसा होते हुए, भरतपुर होते हुए यमुना में मिल जाती है। मेरे शहर भांडारेज में भांडारेज की बावड़ी स्थित है, जो विश्व प्रसिद्ध है। मेरे क्षेत्र आभानेरी में हर्षद माता का मंदिर स्थित है, जो हर्षद माता को समर्पित है, जो प्रतिहारकालीन मंदिर है। मेरे क्षेत्र झांझी रामपुरा जो बसवा में ही स्थित है, यह गाँव शिव मंदिरों के लिए विख्यात है। इस मंदिर में एक सौ इक्कीस शिवलिंग है। इस मंदिर में एक गोमुख है, जिससे हमेशा जलधारा प्रवाहित होती है। माना जाता है कि इस जल से स्नान करने वाले के पाप पुण्य मिट जाते हैं। इस गाँव में राणा सांगा का चबूतरा भी बना है। कहा जाता है कि खानवा के युद्ध में जब राणा सांगा घायल हो गए थे तो राणा सांगा ने अपने प्राणों को यहीं पर त्यागे थे।
अगर दोस्तों आप मेरे शहर दौसा आना चाहते हैं तो मेरे शहर दौसा के पास जयपुर ज़िला है, जहाँ एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। वहाँ से आप मेरे क्षेत्र का भ्रमण कर सकते हैं।